इदम अंधतमः कृत्स्नं जायेत भुवनत्रयं यदि शब्दाह्वयं ज्योतिरा संसारं न दीप्यते। अपूर्वः कोऽपि कोशोऽयं विद्यते तव भारती। व्ययतो वृद्धिमायाति क्षयमायाति संचयात्। आप सभी लोगों को प्रणाम, आप आप सबका स्वागत है इस व्याख्यान को आगे बढ़ाते हुए। अब हम <clears throat> निर्वेद कल चर्चा हो रही थी कि निर्वेद का उल्लेख यहाँ पर उसमें व्यभिचारी भाव में पहले क्यों किया गया। ये कहा कि निर्वेदस्य अमंगल प्रायस्य प्रथमम अनुपाय अनुपादेयत्वेपि उपादानं व्यभिचारित्वेपि स्थायिता अभिसं अभिधानार्थम। यानी पहले निर्वेद का उल्लेख वहाँ कर दिया था, तो कहा कि वो तो सामान्यतः अमंगलकारी होता है, फिर भी उसका उपादान पहले कर लिया, उसकी गणना पहले की, बाद में बाकी के व्यभिचारी भावों की गणना की। तो इसका कारण क्या है? तो कह रहे भाई उसका उपादान पहले इसलिए किया, मंगलकारी होने के बावजूद इसलिए किया कि व्यभिचारी में तो है ही, वह स्थायी भाव भी है, तो स्थायी भाव भी है, इसलिए उसके स्थायी भाव होने को कहने के लिए, यानी उसके ये बताने के लिए कि वो स्थायी भाव भी है, उसका उपादान पहले कर लिया गया, यानी उसका उल्लेख पहले किया गया, यानी उसी से शुरुआत की गई, इसलिए ये बात कही गई है। आप जानते हैं हमारे देश में निर्वेद या संन्यास लेना बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, यद्यपि वह हमारे जीवन के आश्रम का एक अंग है। तीसरा आश्रम तो वही है <clears throat> वानप्रस्थ, और उसके बाद चौथे आश्रम में संन्यास लिया जाता है। तो ये निर्वेद होने पर ही ऐसा होता है। तो निर्वेद की स्थिति जीवन के उत्तरार्ध में होती है, शुरुआत में नहीं। तो इसीलिए उसको इस आधार पर भी अगर कोई लड़का है, अगर बचपन में ही या युवावस्था में ही निर्वेद वाला हो जाए, महात्मा बुद्ध वाला किस्सा आप जानते हैं, तो ये किसी भी माता पिता को अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए उसको अमंगलकारी कहा जाता है। हम तो जैन समाज से के साथ भी जुड़े हुए हैं, उनमें भी दीक्षाएं अक्सर नवयुवक भी लेते रहते हैं, युवतियाँ लेती रहती हैं, तो उनके घर की स्थिति क्या होती है, मना स्थिति क्या होती है, उसको हम जानते हैं। और जानते क्या हैं, वो तो उसमें नियम ही बनाया गया है कि जब तक घर की मंजूरी ना मिले, घर की स्वीकृति ना मिले, तब तक सा, जैन साधु किसी लड़के को दीक्षा नहीं देते हैं। तो ये स्थिति होती है।
अब यहाँ चलें, निर्वेद स्थायी भावोस्ति। निर्वेद जो है स्थायी भाव भी है, व्यभिचारी भाव तो है ही, स्थायी भाव भी है। और शांतो भी नवमो रसः, और वो शांत रस नौवां रस भी है, ये कहना है। अब शांत रस नौवां रस है तो किस प्रकार से है आप देखें। तो कह रहे हैं अहौ वा हारे वा कुसुम शयने वा दृशदि वा मणौ वा लोष्ठे वा बलवति रिपौ वा सुहृदि वा तृणे वा स्त्रैणे वा मम समदृशो यान्ति दिवसाः क्वचित पुण्यारण्ये शिव शिव शिवेति प्रलपतः। कह रहे कि भाई मेरे दिन गुजर रहे हैं, मैं कैसा तो समदृशः समान दृष्टि वाला, समभाव वाला मैं, समभाव वाला मेरे मेरे दिन जो है गुजर रहे हैं। कैसे? तो कह रहे हैं क्वचित यानी कहीं कहीं पुण्य अरण्य में, तपोवन इत्यादि में, और पुण्य अरण्य भी हो सकता है, श्मशान भी हो सकता है, कहीं पर भी मैं समदृष्टि वाला हूं तो हर जगह मेरे दिन समान रूप से गुजर रहे हैं। शिव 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 ऐसा बोलते हुए मैं जहां जाता हूं वहां शिव शिव बोलता रहता हूं। इस तरह से बोलते हुए मैं अपने दिन बिता रहा हूं, ये भाव है। अब समदृष्टि या समभाव किस किस के प्रति? तो कह रहे हैं कि सांप हो या हार हो, दोनों के प्रति मेरी समदृष्टि है। अहौ वा हरे वा, अहि सांप। कुसुम कुसुम शयने वा दृशदि वा, फूलों की सेज हो या पत्थर हो, शिला, दोनों के प्रति मेरी दृष्टि सम है, बराबर है, मैं समभाव वाला हूं। मणि हो या लोष्ट या ढेला, पत्थर का टुकड़ा, मणि के प्रति, मणि कहिए या पत्थर के टुकड़ा के, दोनों के प्रति मेरा भाव समा बराबर है, समभाव हूं। बलवान शत्रु हो या मित्र हो, दोनों के प्रति मेरे भाव सम हैं। ठीक है। तृणे वा स्त्रैणे वा, तृण हो, घास फूस हो या स्त्रियों का समूह हो, उसमें भी मैं समदृष्टि हूं, समभाव वाला हूं। तो उन सब के प्रति मेरी समदृष्टि है। ऐसे मेरे दिन जो है बीत, बीतते हैं शिव शिव कहते हुए। और ये शिव शिव मैं कहीं पर भी कहता हूँ, क्वचित पुण्यारण्य, तपोवन हो या जहाँ भी मैं जाऊँ, शिव शिव कहते हुए मैं चलता हूँ। तो इस तरह से ये जो श्लोक है शांत रस का पोषक है, यहाँ शांत रस की अभिव्यक्ति होती है। मिथ्या प्रतीत होने वाला यह जगत, फिर चाहे श्मशान हो या तपोवन हो, यह आलम्बन विभाव है। तपोवन आदि उद्दीपन विभाव है। सर्प हार आदि समबुद्धि में समबुद्धि रखने वाला जो बात है वो अनुभाव है।
ठीक है, हर्ष आदि मति है, हर्ष है, ये सब व्यभिचारी भाव हैं। स्थायी भाव तो निर्वेद का ही दिया। तो इस तरह से यहाँ पर स्थायी भाव जो निर्वेद है उससे शांत रस यहाँ निष्पन्न होता है। ठीक है, अब व्यभिचारी भाव कह दिया, रति आदि स्थायी भाव की चर्चा कर दी। अब रति आदि स्थायी भाव तो भाव कह दिया, भाव की एक और परिभाषा शामिल है उसी में, तथा अंजिता व्यभिचारी आया था शुरू शुरू में, उसी को अब यहाँ कह रहे हैं। रतिर्देवादि विषया रतिर्देवादि विषया व्यभिचारी तथा अंजिता। देव, अब रति है तो यानी प्रेम, अब ये प्रेम है तो पति पत्नी का प्रेम है, प्रेमी प्रेमिका का प्रेम है, तब तो उससे जो रस बनेगा वो श्रृंगार रस बनेगा, तब तो ठीक है। लेकिन वही प्रेम अगर भाई बहन का हो, माता पिता, माता पुत्र का हो, पिता पुत्र का हो, देव इष्ट देवता के प्रति हो, इष्ट मित्र के प्रति हो, तो ये सब ये भाव रति आदि भाव तब भाव हो जाते हैं, रस नहीं बनते हैं, श्रृंगार रस नहीं बनेंगे। श्रृंगार रस तभी बनेंगे जब दो पति पत्नी या स्त्री पुरुष आपस में प्रेम करें, तब वह रति, तो तब वो रति जो भाव होगा वह रति भाव श्रृंगार बनेगा, श्रृंगार रस बनेगा। बाकी तो देवादि विषयक जो रति है वो रति भाव है। एक तो ये क्लियर हो गया। अब भाव की दूसरी परिभाषा है व्यंजित व्यभिचारी भाव भी भाव कहलाते हैं। जहां पर व्यभिचारी भाव व्यंजना से प्राप्त हो, सीधे सीधे कहते तब तो ठीक है, तब तो व्यभिचारी भाव हुआ। लेकिन वही व्यभिचारी भाव अगर व्यंजना से प्राप्त हो, व्यक्त हो या व्यंग्य हो, तब वो वो भी भाव कहलाता है। अब देखें आगे, आदि शब्दात मुनि गुरु गुरु नृप पुत्र आदि विषया, ठीक है ना। देवादि का मतलब देव, देव तो हो गया। अब आदि में क्या क्या आएगा, तो कह रहे हैं कि गुरु सॉरी मुनि है, गुरु है, राजा है, पुत्र है, इन सब के प्रति जो रति भाव है, रति है, उसको रति भाव कहा जाता है, ये आप जान लें। कांता विषया तो व्यक्ता श्रृंगार, पत्नी के प्रति जो रति है वह तो व्यक्त रूप से जो व्यंजित होने वाला श्रृंगार रस ही है। ठीक है, स्पष्ट हो गया। अब उदाहरण देखेंगे। कंठ कोण विनिविष्टमीश ते कालकूटमपि मे महामृतम अपि उपात्तम अमृतम भवद बपुर भेदवृत्ति यदि मे न रोचते।
हरत्यघम संप्रति हेतुरस्यतः शुभस्य पूर्वाचरितैः कृतं शुभ शुभैः। शरीर भाजां भवदीय दर्शनम व्यनक्ति कालत्रितयेपि योग्यताम। दो श्लोक हैं और पहले श्लोक में तो शंकर के प्रति प्रेम भाव दिखाया जा रहा है और दूसरे दर्शन में भी, दूसरे श्लोक में भी वही बात है, देखेंगे। कंठ कोण विनिविष्टम, यानी आपके कंठ के एक कोने में रखा हुआ, विनिविष्टम यानी रखा हुआ। कालकूटम अपि, जहर का, जहर की पुड़िया या जहर का ढेर, जहर का ढेर। हे ईश हे ईश ईश यानी शंकर, हे शंकर, आपके कंठ के एक कोने में रखा हुआ कालकूट यानी विष का थैला या विष का ढेर भी मैं महामृतम, मेरे लिए महाअमृत है, उसको मैं महाअमृत समझता हूं। और <clears throat> भवत बपुर भेद वृत्ति यानी आपके शरीर से अलग रहने वाला अगर अमृत मिल भी जाए, उपात्तम अपि, आपके शरीर से अलग रहने वाला अमृत भी अगर मिल गया हो तो वह मुझे अच्छा नहीं लगता है, ना मे रोचते, ठीक है, तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता है। यानी आपसे अलग रहा हुआ अमृत जो है अगर मुझे मिल भी जाए तो वो मुझे पसंद नहीं आएगा। और आपके कंठ के कोने में रहा हुआ जो कालकूट है, विष है, वो भी मुझे, मेरे लिए महाअमृत है। तो इस तरह क्या का प्रेम भाव शंकर के प्रति किसी भक्त ने व्यक्त किया है। आगे इतना ही नहीं, भवदीय दर्शनम, आपका जो दर्शन है वह हरति अघम संप्रति, यानी जिस समय हम दर्शन कर रहे हो तत्काल वह पापों को नष्ट कर देता, हर लेता है। एक वर्तमान में एष्यतः शुभस्य हेतु, आने वाले शुभ का वो कारण बनता है। दो, यानी भविष्य काल हुआ, वर्तमान में तो पाप को हर लिया, आने वाले शुभ का वो कारण बना। और पूर्वाचरित ही कृतम शुभ ही, यानी बा पूर्व काल के, पूर्व जन्म के शुभ कार्यों का वह फल है। कृतम यानी फल, यानी आप देख लीजिए कि वर्तमान, भविष्यत और भूत तीनों ही कालों में वह योग्यता को प्राप्त, वही कह रहे हैं कि काल तृतीय योग्यता व्यनक्ति, आपका दर्शन जो है तीनों कालों में योग्यता को व्यक्त करता है।
किसके लिए? तो कह रहे हैं शरीर भाजाम, शरीरधारियों के लिए। शरीरधारियों के लिए आपका दर्शन तीनों ही कालों में, तीनों ही कालों में योग्यता को स्पष्ट कर रहा है, व्यक्त कर रहा है। इसलिए इस तरह से वो प्रेम जो है व्यक्त कर रहे हैं। मुझे लगता है स्पष्ट है ये श्लोक, बड़ा अच्छा है। अब आगे, एवं अन्यत अभि उदाहार्यम। अब यहाँ तो रति का भाव तो कर दिया इष्ट देव के प्रति, शंकर के प्रति रति का भाव जो उन्होंने दिखाया वो तो ठीक है, दिखा दिया। अब अन्य भी भावों का उदाहरण देना चाहिए, वो कह रहे हैं एवं अन्यत अभि उदाहर्यम। इसी प्रकार से अन्य उदाहरण भी देने चाहिए। कौन कौन से हैं? हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा और विस्मय। इन रति, इन भावों का भी जो ये सब जो स्थायी भाव हैं, इनका भी उदाहरण देना चाहिए। मम्मटाचार्य ने नहीं दिया है, आप हम लोग खुद कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने उसको नहीं दिया है। हम भी आगे इसलिए बढ़ें क्योंकि अब ये हमारे शोध का विषय हुआ। ठीक है, तो अब हम आगे चलते हैं। अब कह रहे हैं कि अंजित व्यभिचारी, अब जो व्यंजित व्यभिचारी है वो किस तरह से भाव बनता है, उसका क्या उदाहरण है, देखें। जाने कोप परांगमुखी प्रियतमा स्वप्ने अद्य दृष्टा मया, मा माम संस्पृश पाणिनेति रुदती गंतुम प्रवृत्ता पुरः, नो यावत् परिरंभ्य चाटु शतकैः आश्वासयामि प्रियां भ्रातः तावद अहं शठेन विधिना निद्रा दरिद्रीकृतः। कह रहे अरे एक एक है अपने मित्र से बात कर रहा है, कह रहा है कि मुझे लगा, जाने जाने यानी मुझे लगा, मुझे मैं समझता हूं जहां तक, कोप परांगमुखी, कोप से परमुख हुई, परांगमुख हुई मेरी प्रियतमा आज मुझे सपने में दिखाई पड़ी। प्रियतमा स्वप्ने अद्य दृष्टा मया, आज मुझे सपने में दिखाई पड़ी। माँ माम संस्पृश पाणिना, तुम मुझे हाथ से मत छुओ, ऐसा कहती हुई रो रही थी और रोते हुए मेरे आगे ही जाने लगी। रुदती गंतुम प्रवृत्ता पुरः, मेरे आगे आगे जाने लगी। ठीक है, तो जाने लगी। नो, अब मैं नो यावत परिरंभ, भाई मत जाओ, नो यानी मत जाओ, ऐसा उसको पकड़ करके, उसको आलिंगन करके मैं जब तक चाटुक शतई ही, चाटुकारिता, सैकड़ों चाटु अच्छी लगने वाली बातें कह करके जब तक मैं अपनी प्रिया को मनाऊं, तब तक दुष्ट विधि ने मेरी नींद ही तोड़ दी। सपने में दिखाई पड़ी थी, मैं उसको मना रहा था, वो जा रही थी, मैं उसको मनाने के लिए उसको पकड़े हुए था, उसको मैं मनाऊं सैकड़ों चाटुकारिका चाटुकारिता वाली बातें कर करके, इतने में तो मेरी नींद ही टूट गई। तो ये काम किसने किया? तो शठेन विधिना, दुष्ट विधि के द्वारा मैं अहम तावद अहम विधिना निद्रा दरिद्रीकृतः, निद्रा से मैं दरिद्र हो गया, यानी निद्रा रहित हो गया, यानी मेरी नींद टूट गई।
तो इस तरह से अब ये यहाँ देखिए, अब ये शठे न विधिना, अब शठ, यहाँ कोई व्यभिचारी भाव का उल्लेख नहीं है तो नहीं है, फिर भी व्यभिचारी भाव यहाँ आ रहा है असूया। शठ शब्द के द्वारा, शठ शठ शठे न विद्या, विधि को शठ कहना असूया का ही परिणाम है। असूया होगा तो ऐसे, क्योंकि उसने अब सपना में अच्छा अच्छा भला सपना देख रहा था, उसमें विधि ने हमारी निधि तोड़ दी, तो विधि ने तोड़ा ना, तो विधि उसके लिए जिम्मेदार है, इसलिए विधि के प्रति असूया हो गई। अब असूया हो गई तो उसके लिए शठ शब्द का प्रयोग किया। अब शठ शब्द कोई असूया का वाचक नहीं है, लेकिन व्यंजक जरूर है, इसीलिए शठ शब्द जो है असूया का व्यंजक है। तो यह व्यभिचारी भाव असूया जो है यहाँ पर व्यंग्य है, यानी व्यंजना से प्राप्त है, इसीलिए इसीलिए जो है ये जो है व्यभिचारी भाव है, ठीक है, यही यही इसलिए यह व्यभिचारी भाव असूया नाम का यह व्यभिचारी भाव भाव कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर भाव की बात पूरी हो गई, ठीक है। नौ भाव कह लीजिए, क्योंकि अब तो नौ रस हैं तो नौ भाव हैं, स्थायी भाव, तो स्थायी भाव तो भाव हैं ही। सारे व्यभिचारी भाव जो तैंतीस व्यभिचारी भाव कहे गए थे, वे तैंतीस के तैंतीस व्यभिचारी भाव यदि वाच्य नहीं हैं, व्यंग्य हैं, तो जब व्यंग्य होंगे तो वे भी भाव ही कहलाएंगे। तो इस तरह से नौ और तैंतीस बयालीस भाव हो जाते हैं। तो ये आपकी जानकारी के लिए, ठीक है। तो बयालीस भाव हैं जो तैंतीस व्यभिचारी भाव जो कि व्यंग्य होंगे तब होंगे, तब कहलाएंगे भाव। और रति आदि भाव जो हैं वो भी स्थायी भाव हैं, जो रति आदि स्थायी भाव हैं वो तो बयालीस भाव। अब आगे हम चलते हैं रसाभास और भावाभास पर। आभास का मतलब क्या हुआ? लगे ऐसा, यानी रस का जहां पर आभास हो, रस हो नहीं पर आभास हो, इस तरह से। तो तदाभासा अनौचित्य प्रवर्तिता, ठीक है। तदाभास का मतलब होता है कि तद तद यानी रस और भाव दोनों, तो रस के साथ आभास जोड़िए तो रसाभास, और भाव के भाव के साथ आभास जोड़िए तो भावाभास। तो रसाभास और भावाभास ये है उसका। अब रसाभास देखें, अब रसाभास होता क्या है? तो कहते हैं अनौचित्य प्रवर्तिता, जहां पर अनुचित प्रवृत्ति से रति आदि श्रृंगार रस दिखाई पड़े, तो वास्तव में तो रति श्रृंगार होगा नहीं, श्रृंगार नहीं होगा तो वहां पर उसको रति श्रृंगार का अभाव आभास होगा, तो श्रृंगार रस का अभाव है इसलिए रसाभास हुआ, ठीक है। तो रसाभास इस तरह से है। अब रसाभास का उदाहरण यहाँ दे रहे हैं, कह रहे हैं कि तत्र रसाभासो यथा स्तुमः कम वामाक्षी क्षणमपि बिना यम न रमसे। हे वामाक्षी, हम किसकी स्तुति करें, हम किसकी स्तुति करें?
जिनके बिना तुम्हें आनंद नहीं आता, यम बिना तुम, जिसके बिना तुम रम, रमण नहीं करती हो, ऐसा कौन है जिसकी कम, जिसकी हम स्तुति करें। विलेभे कह प्राणान रणमख मुखे यम मृगय से। वह कौन है जिसको तुम ढूंढ रही हो, जिसने युद्ध रूपी यज्ञ यज्ञ के मुख में यानी प्रारंभ में ही आगे चलकर प्राणान विलेभे, प्राणों की आहुति दे दी, अपने प्राण ने उछावर कर दिया, ऐसा कौन आदमी है जिसको तुम ढूंढ रही हो, जिसने रण रूपी यानी युद्ध रूपी यज्ञ के यज्ञ में आगे बढ़ करके अपने प्राण दे दिए, प्राण न्यौछावर कर दिए, वह कौन आदमी है? सुलग्ने वामाक्षी है ना, वामा सुंदर नेत्रों वाली, सुंदर आंखों वाली, हे सुंदरी, तुम बताओ कि वह कौन है जिसके बिना तुम रमण नहीं करती हो, रमण नहीं करती, आनंद नहीं पाती हो, जिसकी हम स्तुति करें, तुम बताओ वह कौन है जिसको तुम ढूंढ रही हो, जिसने कि युद्ध के, युद्ध रूपी, सॉरी, हाँ, युद्ध रूपी यज्ञ के में आगे चढ़ चढ़ करके अपने प्राणों का बलिदान कर दिया। हे सुलग्ने को जाता शशिमुखी, हाँ, हे शशिमुखी, हे चंद्रमुखी, कौन अच्छे लग्न में जन्मा है? सुलग्ने को जाता, अच्छे लग्न में, शुभ मुहूर्त में कौन जन्मा है? यम आलिंग से बलात्, जिसको तुम बलपूर्वक आलिंगन करती हो, ऐसा कौन है बताओ। और तपः श्री कस्य ऐसा मदन नगरी, हे मदन नगरी, काम की नगरी, किसकी तपस्या तपश्री ऐसी है जिसका तुम ध्यान करती हो? ठीक है, तो इस तरह से अब ये इसमें जो स्तुमा शब्द, अत्र अनेक कामुक विषयम अभिलाषम तस्याः स्तुमः इति इत्यादि अनुगतम बहुव्यापारोपादानम व्यनक्ति। अब एक एक स्त्री के सामने बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठा हो जाएं और सभी एक साथ मिलकर कहें कि हम सभी तुमको चाहते हैं, लेकिन तुम हमको नहीं चाहती हो, तो तुम जिसको चाहती हो वो कौन है जिसकी हम स्तुति करें? चलो बताओ, तुम ही बता दो तो हम उसकी स्तुति करें ताकि तुम खुश हो। अब एक स्त्री को खुश करने के लिए उसके पति को खुश करने की चेष्टा ये लोग कर रहे हैं, तो ये अनौचित्य, अनुचित है, अच्छा नहीं लगता है, समाज में ऐसा नहीं होता है। तो अब ये तो क्या है, आमने सामने बात हो रही है, तो बहुत सारे लोग इकट्ठा होकर कहें किसी स्त्री से, ये तो बहुत ही मतलब भारतीय समाज में तो ऐसा है नहीं। और बाकी की चीज़ें ठीक है, तो इसमें जो स्तुमा शब्द है वो जो है व्यंजक है, और यह चूंकि स्तुमः बहु मध्यम पुरुष बहुवचन, अरे उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप है, यानी वयम, वयम है, वयम यानी सभी लोग वहाँ उपस्थित हैं, तो अनेक कामुकों की वहाँ उपस्थिति है जो यह, जो कि अनुचित दृश्य का निर्माण करता है। इसलिए यहाँ पर है तो श्रृंगार रस, ठीक है, वो भी संभोग श्रृंगार रस है, लेकिन यहाँ पर अनुचित होने की वजह से यह रस नहीं बनेगा, रसाभास बनेगा। ठीक है, ये रसाभास भी व्यंजित ही है, लेकिन होगा रसाभास, रस नहीं। ठीक है, वही कह रहे हैं कि अत्र अनेक कामुक विषयम अभिलाषम, अनेक कामुक विषयक जो अभिलाषा है, तस्याह उसके उसके उस स्त्री का स्तुमः इत्यादि अनुगतम, जो स्तुमः शब्द से पत, जुड़ा हुआ है, लग, लग रहा है, और व्यहु बहु व्यापारोपादानम, ये तो बहुत सारे लोग वहाँ पर हैं, तो उनके बहुत सारे व्यापार का वहाँ उपादान हुआ है, बहुत सारे लोग ऐसा चेष्टा कर रहे हैं, तो इसलिए वहाँ पर रस रसाभास व्यक्त हो रहा है। आगे चलें, अब भावाभास, तो भावाभास के लिए कह रहे हैं, आ, ये वाक्य जो है, ये वाक्य कहाँ से लिया गया है? आ, रावण की उक्ति है। ठीक है, रावण बोल रहे हैं। आ, किस ग्रंथ का है ये पता नहीं है, इसमें नहीं दिया है, लेकिन रावण कह रहे हैं, राका सुधाकर मुखी तरलायताक्षी सा स्मेर यौवन तरंगित विभ्रमांगी तत्किम करोमि विदधे एकम कथमत्र मैत्रीम तत्स्वीकृति व्यतिकरे क इवाभ्युपायः। रावण कह रहा है कि राका सुधाकर मुखी, सुधाकर यानी चंद्रमा, राका यानी पूर्णिमा, यानी पूर्णिमा के चंद्र जैसे मुख वाली सीता, फिर तरल तरल और आयताक्षी, चंचल और विशाल आंखों वाली सा, सा यानी सा सीता, स्मेर यौवन तरंगिता, तरंगित विभ्रमांगी, स्मेर यानी नव यौवन से, नव यौवन से युक्त, उभरते, उद्भूत है ना, तरंगित यानी उद्भूत, फरकते हुए, चेष्टाओं वाली, हाव भाव वाली, हाव भाव वाली सा सीता जो है वो है। तत्किम करोमि, तो फिर मैं क्या करूं, ऐसी स्थिति तो है, ऐसी सीता है, तो फिर मैं क्या करूं। कथम अत्र मैत्रीम विदधे, मैं उसके साथ मैत्री कैसे करूं, किस प्रकार करूं, रावण कह रहा है। तत्स्वीकृति व्यति करे, उसकी स्वीकृति हमें मिले, व्यतिकर का मतलब होता है मिश्रण, मिलाना, यानी उसकी स्वीकृति हमें प्राप्त हो।
इस मामले में क्या उपाय है? उपाय क्या है? तो यह अत्र तो ये सब सारी चिंता चिंता व्यक्त कर रहा है ना रावण। तो अत्र चिंता अनौचित्य प्रवर्तिता, जानता है कि वह किसी की पत्नी है, हर करके जबरदस्ती लाया हुआ है, उसका पति नहीं हो सकता है, श्रृंगार नहीं, रस नहीं हो सकता है, क्योंकि श्रृंगार रस प्रेमी प्रेमिका में ही हो सकता है, पति पत्नी में ही हो सकता है, यहाँ उसकी पत्नी नहीं है, इसलिए रति मतलब श्रृंगार रस तो हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर रति श्रृंगार श्रृंगार रस का आभास है, इसलिए वो रसाभास हुआ। ठीक है। अत्र चिंता अनौचित्य प्रवर्तिता एवं अन्येपि उदाहर्या। हाँ तो यहाँ तो भाव है, रस तो है नहीं ना, रस तो हो ही नहीं सकता है, क्योंकि वो पति पत्नी है तो रस रस नहीं हो सकता है, तो भाव हुआ, रति भाव हुआ। अब रति भाव भी अनुचित अनुचित है, तो अनुचित है इसलिए जो है भावाभास कहेंगे इसको। ठीक है, तो चार हो गए, रस हो गए, भाव हो गए, रसाभास हो गया और भावाभास हो गया। अब आगे हम चलेंगे, भाव शांति, भावोदय, भाव संधि और भाव सबलता, ये चार अभी बाकी हैं। <clears throat> तब जाकर के रस वाली बात पूरी होगी। चलें देखें। भावस्य शांति उदय संधि सबलता तथा। अब भाव की शांति हो यानी भाव शांति, भाव का उदय हो भावोदय, भाव की संधि हो भाव संधि और भाव की सबलता। अब इसमें इसके क्रम से उदाहरण दे रहे हैं। देखिए, भाव की शांति का उदाहरण अब दे रहे हैं, कह रहे हैं क्रमेण उदाहरण, उसके क्रम से उदाहरण दे रहे हैं। तस्याः सांद्र विलेपन स्तन तट प्रश्लेष मुद्रांकितम किम वक्षश्चरणानति व्यतिकर व्याजेन गोपाय्यते इत्युक्ते क्व तदि तदिति उदीर्य सहसा तत्सं प्रमार्ष्टुं मया सा श्लिष्टा रभसेन तत्सुखवशात् तन्व्याः च तन्व्या च तद्विस्मृतम। अब ये तो जो कहा गया अर्थ से ही समझ सकते हैं कि स्थिति क्या है। तस्याह यानी उस पत्नी का, सांद्र विलेपन स्तन तट प्रश्लेष मुद्रांकितम, सांद्र यानी गाढ़, विलेपन से युक्त स्तन के तट यानी निपिल से के प्रश्लेष यानी चिपके होने से उसकी जो मुद्रा, उसका जो चिन्ह जो कि इसकी छाती पर अंकित है, ऐसी छाती, ठीक है, कैसे हुई, किम या कैसे हुई वक्षा। तो ऐसा पूछने पर मतलब वो कह रही है कि क्या तुम उस ऐसी छाती को छिपा रहे हो जिसमें उसके स्तन तट के चिन्ह लगे हुए हैं, उसका चिन्ह लगा हुआ है जो जो कि विलेपन से युक्त था, क्या तुम हमारे पैरों पर झुककर उसको छिपा रहे हो, तुम्हारे द्वारा छिपाया जा रहा है।
ये कहा उसकी पत्नी ने। छाती देख लिया होगा, उस पर चिन्ह भी देख लिया होगा। अब वो पूछ रही है, तो पूछ रही है तो उसके पहले वो अपने, अपने उस चिन्ह को छिपाने के लिए झुक गया। अब झुक गया तो उसके पैरों पर पड़ गया कि भाई मान जाओ, गुस्सा मत करो। अब इस, इस घटना पर वो बोल रही है कि क्या तुम छिपाने के लिए हमारे पैर पर पड़ रहे हो झुके हुए, ताकि मैं देख ना सकूं। अब इतना कहने पर उसको तो पता चल ही गया कि ये भाई जान चुकी है, जान गई है, ठीक है। तो वह न रहे, वो जो चिन्ह है, मुद्रा न रहे, इसलिए उसको पोंछने के लिए तत्प्रमार्ष्टुम, उसको पोंछने के लिए मया, ठीक है ना, मेरे द्वारा। अब ये किसी से कह रहा है, जो, जो प्रेमी है वो किसी से कह रहा है, उसको पोंछने के लिए मया, मैंने <clears throat> अचानक साश्लिष्टा रभसेन, जल्दी से मैंने उसको, उसको आश्लिष्ट कर लिया, उसको हमने उसका आलिंगन कर लिया, ठीक है, उसका हमने आलिंगन कर लिया। उसके बाद क्या हुआ तो कहे तत्सुखवशात, उससे उसको जो आनंद आया, हमारी पत्नी को जो उससे आनंद आया, उसकी वजह से वह जो है उस क्रोध को भूल गई, जो शिकायत वो कर रही थी उसको भूल गई। यानी कोप जो उसको हुआ था, जो उसको, उसके मन में गुस्सा आया था, वह गुस्सा शांत हो गया, गुस्से को भूल गई। तो ये जो है भाव की शांति का एक उदाहरण है। देखिए, इति उक्ते क्व तत्, अरे ऐसा कहने पर वो कहाँ है, ऐसा इसने कहा। देखिए दोनों के में के बीच में वार्तालाप हो रहा है। तो वो पू-, पहले तो उसने कहा कि आ, आ, क्या सांद्र विलेपन, यानी गाढ़ विलेपन से युक्त स्तन तट के चिपकने से, इसके आश्लेष करने से जो चिन्ह तुम्हारे छाती पर बना हुआ है, क्या उस छाती के पर, उस छाती को जिस पर कि वो चिन्ह लगा हुआ है, तुम हमारे पैर पर गिर करके, गिरने के बहाने तुम क्या उसको छिपा रहे हो? इति उक्ते, ऐसा जब उसने कहा, ठीक है, इति जब, जब उस, उसकी पत्नी ने कहा, तो उसने कहा कि क्व तत्, अरे बाबू कहाँ है, नहीं है, ऐसा करके, ऐसा कह के वो तत् उसको पूछवाने के लिए, पूछने के लिए अचानक उसने, मैंने उसको जो है आलिंगन कर लिया, उसको, उस, उसको अपने में चिपका लिया, आलिंगन कर लिया जल्दी से। अब ऐसा जब हमने कर दिया तो उससे उसको जो सुख मिला, उसकी वजह से उसका गुस्सा शांत हो गया, वो अपने गुस्से को भूल गए, कोप को भूल गए। इस तरह से अत्र कोपस्य शांति ही, यहाँ पर कोप की शांति, अब कोप जो है भाव है और उसकी यहाँ शांति हो रही है, यानी शांत हो रहा है, भूल जाना मतलब शांत हो जाना। तो इस तरह से यह भाव शांति का एक उदाहरण बनता है। ठीक है, आगे चलें।
एकस्मिन् शयने विपक्ष रमणी नाम ग्रहे मुग्धया सद्यो मान परिग्रह ग्लपितया चाटूनि कुर्वन्नपि आवेगात अवधीरितः प्रियतमस्तूष्णीं स्थितः तत्क्षणं मा भूत सुप्त इव इति अमंद वलितग्रीवं पुनर्वीक्षितः। कह रहा है कि देखिए दो हैं पति पत्नी, अब दोनों सोए हुए हैं, एक ही एक ही एक ही बिस्तर पर सोए हुए हैं। बातचीत करते करते पति ने अपनी दूसरी पत्नी का नाम ले लिया, यानी सौत का नाम ले लिया। अब सोया तो है इसके साथ, नाम लिया उसका। अब ये नाम जब लिया तो इसका मान जाग गया है, मेरे होते हुए तुम उसका नाम ले लिए। एकस्मिन शयने, एक ही शयन पर, विपक्ष रमणी नाम ग्रहे, यानी सौत का नाम लेने पर, विपक्ष रमणी यानी विपक्ष रमणी यानी सौत का नाम लेने पर मुग्धया, ठीक है, ऐसी मुग्धया यानी ऐसी मुग्धा के द्वारा जो मान का परिग्रह करने के कारण गुस्से में आ गई है, ऐसी उस मुग्धा के द्वारा सद्यः तुरंत चाटूनि कुर्वन्नपि, तो लगा मनाने लगा, अरे भाई मान जाओ, गलती से हो गया, हमने जानबूझ के नाम नहीं लिया उसका, वो तो तुम ही तो हो और तो कोई है, इस तरह से लगा वो मनाने। चाटूनि कुर्वन्नपि, चाटुकारिता करते हुए कर, कर, कर रहा था, फिर भी आवेगात अवधीरितः, क्रोध के आवेग के कारण उसको डांटा फटकारा, डांट दिया, फटकार दिया। ऐसा प्रियतम, जब डांटा तो प्रियतम ने क्या किया, तूष्णीम स्थितः तत्क्षणम, तत्काल वो चुपचाप हो गया, चुप हो गया, ऐसे पड़ गया। ऐसा प्रियतम जो है तत्काल तूष्णी, तूष्ण हो गया, मतलब तूष्णी वो चुपचाप बैठ गया, ठीक है। तो वो जो है वो तो हो गया। अब जब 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 वो शांत हो गया तो शांत हो गया तो तब क्या, अब ये क्या करे फिर, तो उसको ये लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं सो गया। माँ भूत सुप्तः, वो सो न गया हो कहीं, जब ये जगता रहना चाहिए तो कहीं वो सो न गया हो, इसलिए वो अमंद वलित ग्रीवम, ये क्रिया विशेषण है, अत्यधिक गर्दन को मोड़े हुए, वो मना समझिए कि इधर मुंह करके सोई हुई है, देखना इधर है, तो जब मोड़ना होगा तो 180 के एंगल पर उसको अपनी गर्दन को मोड़ना पड़ेगा, इसलिए अमंद कहा, अत्यधिक गर्दन को मोड़ करके ठीक ऐसे वो देख रही है, पुनर्वीक्षिता, फिर से देखी देखी गई, मतलब फिर उसने देखना शुरू किया, देखा गया, अपने प्रियतम को उसके द्वारा देखा गया, यानी उसके प्रियतम ने उसको देखा।
सॉरी, उसने अपने प्रियतम को देखा। अब यहाँ पर आ, ये जो है, यहाँ पर आप देखिए कि पहले तो उसने गुस्सा किया, गुस्सा करके करने के बाद अपने प्रियतम को डांटा, डांट दिया तो वो शांत हो गया, शांत होता ऐसे पड़ा रहा। अब इसको लगा कहीं सो ना गया हो, क्योंकि अब सोने देना भी तो ठीक नहीं है ना, तो सो ना गया हो इसलिए वो जो है गर्दन ऐसे मोड़ करके देख रही है। अब ये उसका गर्दन मोड़ करके देखना उत्सुकता का परिचायक है, उसको व्यंजित कर रहा है, कर रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर औत्सुक्य नाम का जो व्यभिचारी भाव है वो जो है उसके आ, वो जो है उसका उदय हो रहा है। ठीक है, अत्र औत्सुक्यस्य उदयः, उत्सुकता का यहाँ उदय हो रहा है, ये बात है। अब तीसरा क्या है, भाव संधि, यानी जहाँ पर दो भाव जुड़ जाते हों, दो भावों की संधि जहाँ हो रही हो। ये दृश्य है राम और सीता के एक कमरे में बंद हैं, एक कमरे में बैठे हुए हैं, सोए हुए हैं, जो भी हैं, और उसी समय परशुराम जी आ जाते हैं। तो एक तरफ उनको यह है कि हम हम जो है वो करें, एक तरफ तो यह है कि भाई मैं जाऊं मिलने के लिए, दूसरी तरफ सीता के साथ आलिंगन हो रहा है, तो अब अब किस क्या करें, तो दोनों के बीच में अटके हुए हैं। किंग कर्तव्यता है भाई, क्या करें क्या ना करें, मुश्किल है। तो इसी इसी में ही दो भावों की संधि हो जा रही है। देखिए, उत्सिक्तस्य तपः परा तपः पराक्रम निधेः अभ्यागमात् एकतः सत्संग प्रियता च वीर रभसोत्फालश्च माम कर्षतः वैदेही परिरंभ एष च मुहुः चैतन्यम आमीलयन आनंदी हरिचंदनेन्दु शिशिरः स्निग्धो रुणद्धि अन्यतः। राम की उक्ति भी है, राम की कह रहे हैं उत्सिक्तस्य यानी स्वाभिमानी, मानी, अभिमानी, और तपः पराक्रम निधे है, तप और पराक्रम के निधि, तपः रूप पराक्रम के निधि, परशुराम को कौन नहीं जानता है। क्षत्रियों का नाश कर दिया उन्होंने कई बार, इक्कीस बार क्षत्रिय नाश किए। तो ऐसे उनका आगमन हुआ है, उनके आगमात निधे है, अभ्यागमात वो आए हुए हैं। तो एक तरफ तो स्वाभिमानी और तपस्वी, तपस्या और पराक्रम के निधि रूप परा परशुराम के आने से एक तरफ तो तत्संग प्रियता, सॉरी सत्संग प्रियता, उनके साथ सत्संग करने का प्रेम, सत्संग करने की चाहत एक, और वीर रभसोत्फालश्च, और वीर रस का आवेग, क्योंकि एक वीर आदमी आया है तो वीर वीर आदमी के साथ जाकर मिलना चाहिए, तो वीर रस के उत्साह के साथ, ठीक है, आवेग, ये दोनों ही मुझे एक तरफ से तो खींच रहे हैं, यानी मैं चला जाऊं उनसे मिलने के लिए परशुराम जी से, क्योंकि वो आए हुए हैं तो ये दो चीजें आ गई हैं यहाँ पर, सत्संग प्रियता और वीर रभ-, रभस उत्फाल, ये दो चीजें हमको उधर खींच ले जा रहे हैं। वहाँ कह रहे हैं कि भाई वहाँ उधर, उधर चलो। कर्षतः द्विवचन का प्रयोग है, द्विवचन यानी दो, दो कर्ता हैं, तो दो कर्ता कौन कौन? तो सत्संग प्रियता और वीर रभसोत्फाल, ठीक है। तो ये दो चीजें हमको, अ, अ, खींच रही हैं, ठीक है। उत्फालश्च, और एक तरफ अन्यतः, अंत में शब्द है अन्यतः, यानी दूसरी तरफ क्या है? तो कह रहे हैं वैदेही परिरंभ, वैदेही का परिरंभ मतलब आलिंगन, एष च जो कि वैदेही, वैदेही का आरंभ हमको, वैदेही का परिरंभ यानी आलिंगन मुझे एक तरफ से खींच रहा है। वो आलिंगन कर क्या रहा है? तो कह रहे हैं मुहु बार बार चैतम चैतन्यम आमिलयत, चैतन्य को विलीन कर दे रहा है, चैतन्य एकदम होश आदमी खो जाए, इस तरह की स्थिति। और आनंदकारी और हरिचंदन जैसे ठंडे और स्निग्ध स्नेहयुक्त ऐसा जो, अ, वैदेही का परिरंभ है, आलिंगन है, वह रुणद्धि रोक रहा है। अन्यथा दूसरी तरफ हमको वैदेही का आलिंगन रोक रहा है और एक तरफ उनको वो जो, अ, परशुराम जी, स्वाभिमानी पराक्रमी परशुराम जी के आने से सत्संग प्रियता और वीर रस का उत्साह आवेग वो हमको एक तरफ से खींच रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, अ, आवेग और दूसरा क्या है, अ, अ, दूसरा, दूसरा क्या है, रति, अ, चैतन्य, सॉरी चैतन्य है। तो वह चैतन्य को जो है, अ, दो, दोनों की यहाँ संधि हो रही है। तो संधि हो रही है इसलिए बस अब दोनों की संधि हो गई, दो भावों की संधि हो रही है, तो यहाँ पर भाव संधि कहलाएगी, ठीक है। तो वीर रस का आवेग और चैतन्य, आलिंगन का चैतन्य, ये दोनों तरफ से, या ये एक तरफ वो खींच रहा है और इधर ये हमको नहीं जाने दे रहा है। तो इस तरह से दो संधियों का यहाँ मिलन है, संधि है। इसलिए आप यहाँ पर देखें अत्र आवेग हर्षयो हो, भाई वो है ना आवेग और हर्ष का यहाँ की यहाँ संधि है, तो हर्ष है यहाँ पर, सॉरी चैतन्य नहीं, हर्ष, हर्ष नाम का यहाँ भाव है। चले आगे, अब आगे आता है तो इस तरह से तीन हो गया। अब अंतिम है भाव सबलता। आप जानते हैं सबलता का मतलब चितकाबर, जहाँ रंग बिरंगा हो वो, तो बहुत सारे भाव जहाँ, अब एक श्लोक ऐसा इन्होंने दिया है जिसमें बहुत सारे भाव दिखाई पड़ेंगे आपको। क्व कार्यम शश लक्ष्मण क्व च कुलम भूयोपि दृश्यति दृश्यत सा दोषाणां प्रशमायनः श्रुतमहो कोपेपि कांतं मुखम किं वक्षन्ति अल्पकल्मषाः कृतधियः स्वप्नेपि सा दृश् दुर्, सा दुर्लभा चेतः स्वास्थ्यमुपैहि कः खलु युवा धन्यो धनं धास्यति।
कार्य क्व अकार्य, यानी कहाँ यह अनुचित कार्य और कहाँ चंद्रमा का वंश। तर्क तर्क वितर्क होता है ना, कहाँ तो ये और कहाँ वो। क्व च कुलम शश लक्ष्मण शश लक्ष्मण कुलम, यानी चंद्र, शश लक्ष्मण यानी चंद्र, चंद्रा का कहाँ तो यह अकार्य यानी दुष्कार्य और कहाँ चंद्र से जन्मा, चंद्र का वंश। एक तो यहाँ तर्क। भूयो भी दृश्य चिंता हो, उत्सुकता, क्या वो फिर से दिखाई पड़ेगी? जो कह रहा है वो ये इस तरह से, क्या वो फिर से दिखाई पड़ेगी? एक्चुअली क्या है, ये श्लोक जो है ध्वन्यालोक में उद्धृत हुआ है, तो इसलिए वहाँ का ही यहाँ उन्होंने उठा लिया है, ठीक है। कई बार इसको देखिए, कुछ लोग तो <clears throat> Shri वत्स लांछन कमलाकर वैद्यनाथ भीमसेन आदि ने इसको विक्रमोर्वशीयम का माना है, कालिदास की उक्ति मानी है, कालिदास की कृति मानी है, और तरह तरह के बातें और भी हैं, मतलब ये फिक्स नहीं हो पाया है, लेकिन वो वर्तमान विक्रमोर्वशीय में प्राप्त नहीं होता है, ठीक है, पर एक जगह उसको शायद मिला है एक एडिशन में, तो जो भी हो खैर कहाँ से, लेकिन है बड़ा मज़ेदार, ठीक है। तो कह रहे हैं, लेकिन इस श्लोक को ध्वन्यालोककार आनंदवर्धन ने भी कोट किया है, कह रहे हैं कहाँ तो यह आकार्य और कहाँ चंद्र का वंश, एक क्या वो फिर से दिखाई पड़ेगी? यह औत्सुक्य दोषाणाम प्रशमाय न श्रुतम, मैंने दोषों पर विजय, दोषों की शांति के लिए हमने ज्ञान प्राप्त किया है, शास्त्रों का अध्ययन किया है, मति, ठीक है। कोपे भी कांतम मुखम, क्रोधी है, क्रोध की अवस्था में है, फिर भी उसका मुख कांत है, सुंदर है। किम वक्षंति अल्पकल्मषा कृतधियः, ठीक है, विद्वान लोग क्या कहेंगे इसके बारे में और धर्मात्मा लोग क्या कहेंगे, ठीक है। स्मरण, अरे सॉरी शंका, विद्वान लोग इस अगर मैं ऐसा करने जाऊं तो लोग क्या कहेंगे, अब लोग में कौन, तो विद्वान और धर्मात्मा लोग क्या कहेंगे इस मामले में, शंका। वह तो स्वप्ने भी साथ दुर्लभ है, तो स्वप्ने में भी दुर्लभ है, नहीं मिलती है। तो दैन्य शब्द, दीनता, दीनता का भाव मजबूरी। उसके बाद अरे मन, हे मन चेतः स्वास्थ्यम उपैहि, तुम स्वस्थ रहो। कह खलु युवा धरो धन्यो धनम धास्यति, पता नहीं कौन सा धन्य मतलब भाग्यशाली युवक होगा जो उसके अधर को, जो उसके होठ को धारण करेगा, ये मालूम नहीं है। तो इस तरह से आठ भाव हैं, आप ध्यान रखिए, आठ भाव। तर्क है, औत्सुक्य है, मति, स्मरण, शंका, दैन्य, धृति और चिंता। अंत में कहा चिंता। तो इस तरह से आठ जो है भावों का यहाँ समन्वय है, इसलिए भाव सबलता कहेंगे। चलें आगे।
तो अब अब आगे हमको चलना पड़ेगा क्योंकि इसमें समय अब और अधिक बिताने की ज़रूरत नहीं है। मुख्य रसे पिते अंगित्वम प्राप्नुवन्ति कदाचन। ठीक है? भाई रस तो मुख्य तो होता है, लेकिन ये जो है कभी कभी रस के मुख्य होने के बावजूद भी कभी कभी ये अंगिता को प्राप्त हो, अंगिता प्रमुखता, प्रधानता को प्राप्त हो जाते हैं। आप जानते हैं, बड़ा बढ़िया इन्होंने राजानुगत विवाह प्रवृत्ति भृत्यवत। कोई राजा है, वो अपने किसी कर्मचारी की शादी में चला जाए तो शादी में जब वो वर राजा वर राजा कहते हैं ना उसको तो जब तक शादी होगी, बारात जब तक जा रही है, बारात जब तक है, तब तक वर की ही प्रमुखता होती है, वर की ही प्रधानता होती है। उसके पहले और उसके बाद भले राजा राजा रहे, वो अलग बात है, लेकिन जब तक वो बारात में गए हुए हैं, तब तक उनकी, उनका स्थान गौण होता है, वो प्रधान नहीं होते हैं। प्रधान तो वो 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 कर्मचारी है, नौकर है, जिसकी शादी हो रही है, जिसका विवाह हो रहा है। तो इस तरह से मुख्य रस होने के बाद बावजूद भी भाव भाव शांति आदि अंगिता को, यानी प्रमुखता को, प्रधानता को प्राप्त होते हैं। तो ऐसी स्थिति में रसवत अलंकार होता है, वो हम बता चुके हैं आपको, वो आगे भी आएगा पाँचवें उल्लास में, वो आगे भी आएगा। लेकिन इतना ही कथन करने के बाद फिर वो आगे बढ़ते हैं। ऐसा नहीं कभी इस पर अटके रहेंगे, ठीक रहेंगे, ऐसा नहीं। अभी बात यहीं पर पूरी हो जाती है कि भाई ये सारे जो भाव बताए गए आपको, ये भाव कभी कभी प्रधान अवस्था में हो जाते हैं, जबकि रस भी रहता है। तो रस तो रस को तो रस को ही मानना पड़ेगा सब कुछ, ठीक है। लेकिन रस की प्रधानता के बावजूद भी कभी कभी किसी प्रसंग में ये भाव भी प्रधान हो जाते हैं, तो तब थोड़ी देर के लिए, ठीक है, जब तक उनकी प्रधानता होती है तब तक थोड़ी देर के लिए रस जो है अंग हो जाता है, यानी गौण हो जाता है। अब इतना कहने के बाद अब इसका रेफरेंस आएगा पांचवें उल्लास में, अब वहाँ हम देखेंगे, बात अब यहीं पूरी हो जाती है। अब ध्वनि के अन्य आगे के भेदों को अब हम देखेंगे। हम आपको कई बार बता चुके हैं, फिर से एक बार मैं दोहरा दूं। ध्वनि दो भेद की मुख्य रूप से शाब्दी और आर्थी। आर्थी के दस भेद बताए गए, आर्थी के दस भेद बताए गए जो वक्ता, बुद्धव्य, काकू, वाक्य, वाच्य, अन्य सन्निधि, प्रस्ताव, देश, काल आदि। ठीक है, ये दस। शाब्दी व्यंजना के दो भेद मुख्य रूप से बताए गए, विवक्षित आने पर वाच्य और अविवक्षित वाच्य ध्वनि। अविवक्षित वाच्य लक्षणामूला ध्वनि कहलाती है, उसके दो भेद बतलाए गए, अर्थांतर संक्रमित वाच्य ध्वनि और अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि। अत्यंत तिरस्कृत वाच्य ध्वनि को विपरीत लक्षणा कहा जाता है, ये भी कह दिया गया। अब आगे आते हैं, हाँ, फिर आगे बताया तो विवक्षित अन्य परवाच्य जो ध्वनि है या विवक्षित वाच्य ध्वनि है या अभिधामूला ध्वनि, उसी को अभिधामूला ध्वनि भी कहते हैं, उसके फिर दो भेद बताए गए, असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि और संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि।
तो उसमें असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि जो कि रसादी होता है, उसकी चर्चा अभी तक चल रही थी। ध्यान रखें, असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि की चर्चा अभी तक चल रही थी, जो आज पूरी हो रही है, अभी पूरी हुई। ठीक है, रसादी ध्वनि। अब रसादी में हमने बताया ना, मैं रस, भाव, रसाभास, भावाभास, भाव, भाव शांति, भाव, भावोदय, भाव संधि और भाव सबलता, ये आठ पूरे हो गए इस तरह से। अब ये आठ पूरे हो गए तो ये इस तरह से असंलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि भी पूरी होती है। ठीक है, ध्यान रखें। अब हम अभिधामूला ध्वनि के दूसरे भेद की तरफ चलते हैं, जो कि अंतिम चरण है, और इसी के भेद और उपभेद हम पढ़ेंगे और उसके बाद अन्य बहुत सारी चीज़ें आएंगी। ये चौथे, चौथा ही सबसे बड़ा उल्लास है। चौथा पूरा हो जाए तो समझिए कि आगे के उल्लास तो कम कम हैं, ज़्यादा नहीं हैं। तो अब ये ध्वनि के भेदों में संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि की चर्चा अब शुरू होने जा रही है, तो इसके भेद प्रभेदों की चर्चा हम करेंगे। लेकिन नामकरण फिर से एक बार याद कर लें। संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि को अनुरणन रूप व्यंग्य ध्वनि कहा जाता है। ठीक है, अनुरणन रूप व्यंग्य ध्वनि क्यों? क्योंकि इसमें मुख्यार्थ तो लोगों को पता होता ही है। तो पहला, जब जैसे घंटा बजाते हैं तो घंटा में पहली बार जो घंटा बजा तो एक, एक आवाज़ तो आई ही, उसके बाद भी बहुत सारी आवाज़ें आती हैं, इसीलिए अनुरणन रूप व्यंग्य हो गया। जैसे एक घंट एक बार बजाने के बाद और भी बार वो बजता है, वैसे ही मुख्यार्थ के बाद और भी अर्थ आते हैं। एक अर्थ के बाद, पहले अर्थ के बाद जो कि मुख्य अर्थ होता है, उस पहले अर्थ के बाद और भी अर्थ आते हैं। तो एक अर्थ के बाद दूसरा अर्थ, दूसरे के बाद तीसरा भी आता है कई बार, क्योंकि व्यंग्य भी व्यंग्य होता है। तो इस तरह से उसको संलक्ष्य क्रम व्यंग्य को अनुरणन रूप व्यंग्य ध्वनि कहते हैं। अब इसके भेद आप देखेंगे, लेकिन हम टेक्स्ट के साथ चलेंगे, इसलिए टेक्स्ट को देखते हुए चलें। तो अनुस्वानाभ संलक्ष्य क्रम व्यंग्य स्थितिस्तु यह शब्दार्थो भय शक्ति उत्थ त्रिधा सकथितो ध्वनि। वह ध्वनि जिसको हम संलक्ष्य क्रम व्यंग्य ध्वनि कहते हैं, जो कि अनुस्वानाभ है। अब अनुस्वान क्या चीज है? हमने अनुरणन कहा, रणन का मतलब होता है आवाज करना, और स्वान का मतलब भी आवाज करना। ठीक है, स्वान का मतलब भी आवाज। अनुस्वान यानी आवाज के बाद आवाज, इसलिए अनुस्वान कहा जाता है। तो एक आवाज के बाद दूसरी आवाज, उसको अनुस्वान कहिए या उसी को अनुरणन कहिए, एक ही बात है, नाम शब्द का ही अंतर है, अर्थ वही है। तो एक शब्द के बाद, एक ध्वनि के बाद जब दूसरी ध्वनि आए, ठीक वैसे ही जैसे घंटा बजाने पर एक पहली आवाज़ के बाद दूसरी आवाज़ आती है, दूसरी ध्वनि आती है, तो उसीलिए उसको कहा अनुस्वानाभ। आप का मतलब होता है जैसा, अनुरणन जैसा, तो घंटे में अनुरणन होता है तो उसमें जैसा अनुरणन होता है, जैसे ये यानी एक ध्वनि के बाद दूसरी ध्वनि आती है, वैसे ही संलक्ष्य क्रम व्यंग्य में भी मुख्यार्थ के बाद व्यंग्यार्थ, व्यंग्यार्थ के बाद दूसरा व्यंग्यार्थ, इस तरह से अर्थों की श्रृंखला होती है, इसीलिए उसको अनुस्वानाभ कहा गया है। ठीक है, चलें आगे। मुझे लगता है कि स्पष्ट हो गया होगा आप लोगों को। तो कह रहे हैं कि अनुस्वानाभ यानी अनुरणन रूप या अनुस्वान रूप जो संलक्ष्य कर्म व्यंग्य ध्वनि है वह तीन प्रकार की होती है। कौन कौन? तो कह रहे हैं शब्द, अर्थ और उभय। इसमें शक्ति उत्थ जोड़ दीजिए, ठीक है। अर्थ, शब्द शक्ति उत्थ, अर्थ शक्ति उत्थ और उभय शक्ति उत्थ। अब ये उत्थ का मतलब क्या हुआ? शक्ति तो आप जानते हैं कि भाई अर्थ की शक्ति से जो उत्थ यानी उठा हुआ, ठीक है, ध्यान रखिए, उत्थ यानी उठा हुआ, यानी शब्द शक्ति से उठा हुआ, अर्थ शक्ति से उठा हुआ और उभय शक्ति से, यानी जिसमें दोनों शामिल हो, शब्द और अर्थ दोनों शामिल हो, ऐसे उभय शक्ति से उठा हुआ, तो तीन हो गया। उठा हुआ का मतलब ऐसा व्यंग्य जो कि शब्द की शक्ति से प्राप्त हुआ हो, उठा हुआ मतलब प्राप्त हुआ हो, ऐसा ऐसा व्यंग्य जो कि अर्थ की शक्ति से उठा हुआ हो, और ऐसा व्यंग्य जो कि शब्दार्थ की शक्ति से यानी उभय शक्ति से उठा हुआ हो। तो इस तरह से ये तीन तरह का होता है। ये ध्वनि तीन प्रकार की होती है। कौन? संलक्ष्य कर्म व्यंग्य ध्वनि, जिसको अनुरणन रूप व्यंग्य ध्वनि कहते हैं, और जिसको उसी को अनुस्वान अनुस्वान रूप व्यंग्य ध्वनि भी कहते हैं। अब इसी बात को यहाँ कह रहे हैं, देखिए, शब्द शक्ति मूलानुरणन रूप व्यंग्य एक, अर्थ शक्ति मूलानुरणन रूप व्यंग्य दो, और उभय शक्ति मूलानुरणन रूप व्यंग्यश्च इति त्रिविधः। तीन प्रकार बताया उन्होंने। कौन कौन सा? तो शब्द शक्ति मूल अनुरणन रूप व्यंग्य और अर्थ शक्ति मूल अनुरणन रूप व्यंग्य और उभय शक्ति मूल अनुरणन रूप व्यंग्य। यहाँ पर मम्मटाचार्य ने अनुस्वानाभ कह दिया, आनंदवर्धनाचार्य ने अनुरणन कहा था। तो अर्थ जब वो करने लगे मम्मटाचार्य ने, तो आनंदवर्धनाचार्य को ले लिया। देख लीजिए, शब्द शक्ति मूल अनुरणन रूप, वहां अनुस्वान कहा मूल में, सूत्र में तो अनुस्वान कहा है, यहाँ पर अनुरणन कर दिया। बात एक ही है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। चलें आगे। तो इस तरह से वो तीन प्रकार का होता है। अब ये तीन प्रकार तो हो गए, तो जब तीन प्रकार के हो गए तो अब ये जो तीनों हैं, है ना, तो ये जो तीनों, हाँ तीनों हैं, तो इसमें से शब्द शक्ति उत्थ जो पहली ध्वनि है, ठीक है, शब्द शक्ति उत्थ, अब उसके लिए ये कह रहे हैं, कह रहे हैं ना, शब्द शक्ति उत्थ पहला भेद है, तो उसका उदाहरण देना पड़ेगा। तो वो क्या है? तो कह रहे हैं अलंकारो अथ वस्तु एव शब्दात यत्र अवभासते प्रधानत्वेन स ज्ञेय शब्द शक्ति उद्भवो द्विधा।
शब्द शक्ति अब देखिए यहाँ उद्भव कहा, शब्द शक्ति से उद्भूत यानी जन्मा हुआ, जन्मी हुई ध्वनि दो तरह तरह की होती है, अलंकार ध्वनि और वस्तु ध्वनि, या वस्तु ध्वनि और अलंकार ध्वनि एक ही बात है। अलंकारो अथ वस्तु एव, अलंकार अथवा वस्तु जहां पर शब्द से अवभाषित होते हैं, शब्दात यत्र अवभाषित, जहां पर, जहां यानी जिस ध्वनि में, जिस ध्वनि में शब्द से अलंकार अथवा वस्तु जन्मे, चमके या चमत्कृत हो, पता चले, वह प्रधानत्वेन, प्रधान रूप से वह उस ध्वनि को दो प्रकार का माना जाता है, क्योंकि शब्द शक्ति उत ध्वनि से या तो अलंकार व्यंजित होगा या फिर वस्तु व्यंजित होगी। ठीक है, तो व्यंजित होने का मतलब वही व्यंग्य होगा। अलंकार अगर व्यंग्य है तो अलंकार व्यंग्य है, वही व्यंजित हुआ, और वस्तु अगर व्यंग्य है तो वस्तु व्यंग्य कहलाएगी। अब यहाँ वस्तु का मतलब क्या हुआ वो भी जानना चाहिए। अलंकार तो आप जानते हैं, बहुत सारे लोग जानते हैं, अलंकार को समझाने की जरूरत नहीं, लेकिन वस्तु यहाँ समझना चाहिए। वस्तु का मतलब क्या हुआ? घटना, किसी व्यक्ति के जीवन से संबंधित कोई घटना हो उसको वस्तु कहा जाता है। ठीक है, इसलिए आप ध्यान रखेंगे जब भी वस्तु आती है, यहाँ वस्तु को समझना इसलिए जरूरी था। वस्तु यानी घटना, उसमें अलंकार नहीं होगा। ठीक है, ध्वनि तो होगी, रस की बात कर दी गई है, रस वाली बात छोड़ दीजिए, रस वो पूरा हो गया। अब यहाँ पर घटना और अलंकार ये दो चीज आपस में चलेंगे। कहीं पर वस्तु अलंकार को जन्म देगी, व्यंग्य करेगी, और कहीं पर अलंकार वस्तु को जन्म देगा। ठीक है, अब यहाँ पर ऐसी स्थिति नहीं है, यहाँ पर तो दो ही हैं, या तो वस्तु है या फिर अलंकार है। तो सबसे पहले अलंकार को देखते हैं। वस्तु एव इति, यानी वस्तु एव का वस्तु लिखा ना, वस्तु एव, यानी वस्तु का वस्तु ही, यानी फिर उसमें फिर दूसरी कोई चीज नहीं होगी। ठीक है, इति अनलंकारम, अलंकार नहीं होगा वहां। वस्तु एव लिखा ना, तो उसकी, उसका स्पष्टीकरण कर रहे हैं कि वस्तु एव इति का मतलब क्या हुआ कि जहां पर अलंकार ना हो, बिल्कुल अलंकार नहीं होना चाहिए, वस्तु ही होनी चाहिए, घटना ही बनती हो जहां पर। ठीक है, जय वो आएगा, जैसे उसका उदाहरण आएगा तो हम लोग को पता चल जाएगा। ठीक है, तो वस्तु मात्रम यानी वस्तु मात्र यानी केवल घटना का ही जिक्र हो, घटना विवरण ही दिया जाए केवल, कोई अलंकार ना हो, इस तरह से। तो उसमें जो आद्यो यथा, उसमें जो पहला है उसका उदाहरण यहाँ दे रहे हैं, पाँच मिनट है, इसलिए इस पाँच मिनट में एक उदाहरण तो हम देख सकते हैं। ठीक है, देखते हैं। हाँ, <clears throat> एक और चर्चा इसमें कर, नहीं, पहले तो अलंकार ध्वनि जो है, जो जिसमें शब्द शक्ति से अलंकार जहाँ व्यंग्य हो रहा है, पहले उसको देख लेते हैं, तब आगे वाली चर्चा करेंगे, समय मिलेगा तो, और नहीं तो कल करेंगे, क्योंकि इस पर चर्चा बहुत ही अच्छी मतलब करने जैसी है। ठीक है। उल्लास्य काल करवाल महाम्बुवाहम देवेन येन जरठोर्जित गर्जितेन निर्वापितः सकल एव रणे रिपूणाम धारा धारा जलैस्त्रिजगति ज्वलितः प्रतापः। येन देवेन, यहां से लीजिए, जिस देव के द्वारा, ठीक है, जिस देव, अब जिस देव का मतलब यहां पर आप जानते हैं ना कि प्रसंग के अनुसार देव का अर्थ आप, ये एक एक जो है भाण जैसा है, वो राजा की स्तुति कर रहा है, राजा की प्रशंसा करने जा रहा है। तो ये न देवे न, ये जिस आपके द्वारा, वो साक्षात उपस्थित है, तो कह रहे जिस देव के द्वारा, जिस आपके द्वारा, काल करवाल महाम्बुवाहम, काल जैसे, ठीक है, काल रूप, महान, महाम्बुवाहम यानी पानीदार, करवालम, करवाल यानी तलवार, तलवार को, तलवार रूप महाम्बुवाह यानी ऐसे तो बादल, लेकिन तलवार पानी, पानीदार उसका जानते हैं जो तलवार की धारा इतनी तीक्ष्ण होती है कि उसमें आप अपना चेहरा देख लीजिए, और वो इतना स्वच्छ होता है कि पानी जैसा लगता है, इसलिए अम्बुवाह के साथ उसको जोड़ दिया। तो काल करवाल महाम्बुवाहम उल्लास्य, फरका करके, ऐसे भांज करके, जिस आपके द्वारा, अब आप हैं कैसे, तो कह रहे हैं जरठ ऊर्जित गर्जित ना, यानी कठोर और उच्चतर गर्जना करने वाले आपके द्वारा। जरठ यानी कठोर और ऊर्जित यानी शक्तिशाली, कठोर और शक्तिशाली गर्जना करने वाले आपके द्वारा हुआ। आपने किया क्या, तो कैसे निर्वापित बुझा दिया, आपने उसको बुझा, आपके द्वारा बुझा दिया गया। ठीक है, आ, किसको बुझा दिया गया, तो कहे ज्वलिता प्रताप, जलने वाले प्रताप को, जो प्रताप जल रहा था उसको आपने बुझा दिया। कहां पर, तो सकले एव रणे, सभी संपूर्ण सभी युद्धों में, सभी युद्ध में आपने उसको बुझा दिया। अब अब ये अच्छा, ये प्रताप है किसका, तो रिपुणाम, शत्रुओं का, शत्रुओं के ज्वलित प्रताप को, जो कि तीनों जगत में जल रहे थे, चमक रहे थे, ऐसे उस प्रताप को आपने धारा जल ही निर्वापित, धारा जल से आपने उसको बुझा दिया। ठीक है, यानी जल की धारा से आपने बुझा दिया। यह है तलवार उठा करके।
धारा जल, अब ये धारा जल का मतलब क्या हुआ? जो तलवार की धार है ना, वही जल है, ठीक है। तो वो तलवार की धार जो है चमकी, तो समझिए कि वो वो तलवार की धार नहीं, वो जल है। जैसे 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 जल जो है, पानी किसी धार को बुझा देता है, वैसे ही आपने इस तलवार को जब जैसे ही उछाला तो पूरे जगत में आ, आपका जो प्रताप चल रहा था वो जो है बुझ, सॉरी, शत्रुओं का जो प्रताप देदीप्यमान था वो बुझ गया, यानी वो वो हो गया, मतलब शांत हो गया। अब ये बात जो है दो तरह से है। कहने को तो कह दिया, तो राजा के लिए कह दिया, लेकिन इन्होंने जिन जिन शब्दों का प्रयोग किया है उसमें उसको इंद्र के साथ भी जोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो इंद्र के साथ जब जोड़ेंगे तो इंद्र भी ये सब काम करते हैं, जरठ और ऊर्जित गर्जित करते हैं जब राक्षसों से लड़ते हैं तो, तो इंद्र भी वैसे ही हो गए। एक इंद्र जैसे, अब आप इंद्र जैसे हैं क्योंकि इंद्र भी यही काम करते हैं। और काल करवाल रूपी अम्बुवाह, वो भी अब इंद्र जो है वर्षा कर देते हैं तो जो अग्नि होती है शांत हो जाती है। तो इस तरह से आप जो है आपने वो काम तो नहीं किया, लेकिन आपने तलवार को चमका दिया, भांज दिया। तो जैसे अम्बुवाह को ले आकर के इंद्र अग्नि को शांत कर देते हैं, वैसे ही आपने तलवार को भांज करके शत्रुओं के तेज को शांत कर दिया, ठीक है। धारा जलई ही, तलवार की धार से वो आपने जो पूरे जगत में जिनका प्रताप जल रहा था, ऐसे शत्रुओं के प्रताप को आपने वो कर दिया। इसलिए ये सब सारी बातें कहने के बाद इसलिए आप इंद्र जैसे हैं, यानी आप इंद्र के समान हैं। ये बात अंत में कहने को आती है। तो आप इंद्र के समान हैं, क्या मतलब हुआ? यहाँ उपमा अलंकार है। अब उपमा अलंकार वहाँ कहीं कहीं पर भी बनती नहीं है, ऐसे कहीं कहा नहीं गया है, व्यंग्य है, व्यंजना से आ रही है, कहीं पर भी उन्होंने उसका उल्लेख नहीं किया है। कहीं पर इंद्र भी नहीं आ रहे हैं, लेकिन इंद्र के विशेषण दे दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उपमा अलंकार व्यंग्य है। अत्र वाक्यस्य असंबंधार्थाभिदायकत्वं मा प्रसांक्षीत इति प्राकरणिका प्राकरणिकयोः उपमानोपमेय भावः कल्पनीयः। ये कल्पना से दोनों को, एक को आप उपमेय बना देंगे, दूसरे को उपमेय बनाएंगे, और ये करने के बाद कल्पनीयः इति अत्र उपमा अलंकारो व्यंग्यः, यहाँ पर उपमा अलंकार व्यंग्य बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से आज हम इतना अर्थ इसलिए कर दिए कि कल हम इसको फिर से चलाएंगे। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, समय पूरा हुआ, नमस्कार।